ये भारतीय नेवी का एक एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर है। ALH वायुसेना भी हमने देखा है, लेकिन जो नौसेना द्वारा इस्तेमाल होता है उसमें एक मैरीटाइम रेडार फिट होता है, जिसके कारण ये अलग बनता है और ज़्यादा शक्तिशाली बनता है। ये जो ALH है मल्टी रोल है इसका और मल्टी मिशन यानी अलग अलग तरह के मिशंस में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। स्क्वाड्रन 322 जिसे नेवी में गार्डियंस कहते हैं, ये ALH fly करते हैं। जो ALH army use करती है या जो एयरफोर्स यूज करता है, उससे नेवी का कितना डिफरेंट है?
मैम, नेवी में और एयरफोर्स में रोल्स अलग हैं। नेवी में हमारा प्राइमरी रिक्वायरमेंट है शिप्स के साथ ऑपरेट करना और शिप्स के ऊपर लैंड करना। चलता हुआ शिप में लैंड करना एक अलग अपना चैलेंज है। It's moving continuously, so stable platform चाहिए उसके लिए एंड हमको व्हील्स चाहिए होते हैं जिस वजह से जो कि ज़्यादा लोड ले सकती हैं लैंडिंग का। लैंडिंग गियर एयरक्राफ्ट वेट को थोड़ा सा ऐड करता है।
मेक इन इंडिया का कितना फायदा आपको लगता है? कि
मैम, बहुत फ़ायदा है in the sense ALH helicopter is the first one. 2003 में आया था ये हमारे पास भारतीय नौसेना में और तब से लेकर अब तक 20 साल हो गए हैं। बहुत वर्सटाइल हेलीकॉप्टर है, बहुत रिलायबल हेलीकॉप्टर है। एडवांटेज हमारा ये है कि जब भी हमको कोई भी प्रॉब्लम आती है, HAL हमारा ऐसा लगता है कि हमारा अपना कंपनी है। सीधा उनके पास फोन करो, उनसे पूछो कि हम इसके बारे में क्या कर सकते हैं और तुरंत हमें सोल्यूशन मिलता है।
जो स्क्वाड्रन का नाम भी हम देख रहे हैं और जो उसका एक तरह से हम कहें कि आदर्श वाक्य, जो उसका मोटो जो है वो और आपकी जो भूमिका है स्क्वाड्रन की, वो किस तरीके से मेल खाती है?
मैम, स्क्वाड्रन का नाम है INAS 322। हमें नेवी में गार्डियंस के नाम से जानते हैं। हमारा स्क्वाड्रन का मोटो जैसे आपने कहा है, सर्च फियरलेसली और रेस्क्यू वैलिएंटली। हमारा प्राइमरी रोल हेलीकॉप्टर का, चाहे वो ज़मीन पे हो चाहे समंदर में हो, जब भी कोई भी कष्ट होता है, if anybody needs to be rescued, that is our job both by day and by night.
कमोवेश वैसी ही जिम्मेदारी भारतीय नौसेना के स्क्वाड्रन 321 की भी है, जिन्हें गॉड्स ओन एंजल्स कहा जाता है। हम इस स्क्वाड्रन की भी खासियत समझने पहुंचे। चेतक हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो एयरफोर्स भी इस्तेमाल करती है, आर्मी भी और नेवी भी। नेवी के लिए स्पेसिफिकली क्या अलग है?
आर्मी की जो हेलीकॉप्टर फ्लाइंग है, they are flying in the mountains, and जो नेवी के एयरक्राफ्ट हैं, we are flying over the sea.
सो जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि हम सर्च एंड रेस्क्यू मिशन करते हैं at sea, and the most important difference is that we are flying from the ship. तो शिप एक मूविंग प्लेटफॉर्म होता है एंड उस पर लैंड करने के लिए जो स्पेस है बहुत ही स्मॉल स्पेस होता है, इसमें हमें हेलीकॉप्टर को लैंड करना होता है। इसके लिए काफ़ी rigorous training and it itself is a very difficult task to land on a moving platform. And also we carry out some small store and mail transfer जो हमारे फ्लीट ऑपरेशन को सपोर्ट करता है।
अब हम आपको वो कार्रवाई भी दिखाते हैं जिसकी यहां बात की जा रही है। खुला समुंदर, विपरीत धारा और उस पर प्रशिक्षण का ये पहलू। ये जो कार्रवाई आपको दिख रही है, जहां पर एक व्यक्ति जो कि समुद्र के बीचों बीच था, उसे किस तरीके से रेस्क्यू करके निकाला जाता है, ये इनके प्रशिक्षण का एक बहुत अहम हिस्सा होता है। पूरे इलाके में जब भी किसी भी तरह की कोई दिक्कत ऐसी आती है तो आम लोगों को, आम नागरिकों को बचाने के लिए, उन्हें समुद्र की इन लहरों से सुरक्षित निकाल लाने के लिए ये प्रशिक्षण अहम है। आप देखेंगे भी कि किस तरीके से उस व्यक्ति ने पहले अपना हाथ हिलाया था और उसके बाद उसे वो रस्सी नीचे फेंकी गई, जिसे पकड़कर उसके सहारे फिर उसे रेस्क्यू किया गया है। समुद्र या नदी से रेस्क्यू की चुनौतियां बड़ी होती हैं। लगातार बहाव के कारण ठीक उसी जगह पर पहुंच पाने की चुनौती, बचाव के दौरान लहरों से लड़ने की चुनौती, हवाओं से मुकाबला। लेकिन हर आपदा में हमारे नौसेना के वीर देवदूत बनकर आते हैं।
पिछले सालों 2018 में जो केरल में बाढ़ आई थी, उसमें हमारे सभी जहाज़ों ने उसमें पार्टिसिपेट किया था और जो लोग दीवारों के ऊपर, छतों के ऊपर अटके हुए थे और इवन पेड़ों के ऊपर जो लोग they were waiting for rescue, they were provided relief and उनको हमने यहाँ से इवैक्यूएट, वहाँ से इवैक्यूएट करा के हम यहाँ पे लेके आए थे। पिछले 4 महीनों में हमने 3 कैजुअलिटी इवैक्यूएशन अगाती से किए हैं रात में। ब्रह्मपुरम फायर हुआ था यहाँ पे, जहाँ पे एक सॉलिड वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट में आग लग गई थी और उसके दौरान भी हमारे एयरक्राफ्ट यहाँ से ऑपरेट किया था और उस फायर प्लांट के ऊपर जो the water, almost 50,000 liters of water was dropped over the fire site, thus covering the making a major contribution to the society.
पर केवल राहत और बचाव नहीं, बल्कि दुश्मन या किसी भी जल क्षेत्र में तेजी से सैनिकों को पहुंचाना भी चुनौतियों से भरा होता है। जब डाइवर्स को पानी में ड्रॉप करना होता है, उसका बेहद तेज तरीका होता है कि जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो आए और डाइवर्स को पानी में छोड़ते जाएं। इसे एक टेंट एंड जंप कहा जाता है, क्योंकि ये ALH है जो बहुत नीची उड़ान भर रहा है, धीमी रफ्तार से आगे जा रहा है। चेतक हेलीकॉप्टर को जब हम इस लेवल पर उड़ान भरते हुए देखते हैं तो पानी में उतनी ज्यादा लहरें नहीं उठती हैं। देखिए जो आपको नजर आ रहा है यहाँ पर एक बेहद नीची उड़ान उड़ाते हुए और इन डाइवर्स को ड्रॉप करते हुए जो कि आगे अपने ऑपरेशंस को, अपने मिशन को अंजाम देंगे। ये कठिन है, जटिल है, लेकिन कोऑर्डिनेशन के जरिए ये सफल होता है और प्रशिक्षण के जरिए भी। नौसेना के एविएटर्स की पेचीदा भूमिका, समुद्री पानी और वातावरण में उनके उपकरणों का रहना मेंटेनेंस के काम को भी काफी चुनौतीपूर्ण बनाता है। यहाँ पर जो मेंटेनेंस का स्टाफ भी होता है उसका जो नाम है वो वायु से जोड़कर नहीं बल्कि उन्हें सेलर ही कहा जाता है। खारा पानी बहुत नुकसान पहुंचा सकता है उपकरणों को अंदर।
मैम, जो इसमें समुद्र में जब फ्लाइंग करते हैं तो उस टाइम पे जब लैंडिंग के टाइम पे शिप जब मूव कर रहा होता है तो वेव्स जो है पानी का वो इसके एयरक्राफ्ट की बॉडी पे पड़ता है, जिससे क्या है आपका एयरक्राफ्ट का जो बॉडी है वो कोरोसिव होने का चांसेस रहता है। वो मॉइस्चर प्रोन इक्विपमेंट्स में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाता है, तो उनका हमें बाद में डीमॉइस्चराइजेशन करना पड़ता है, हॉट एयर गन से उसको सुखाना पड़ता है एंड बॉडी का जो एयरक्राफ्ट का जो फ्रेम है उसका हम इसे फ्रेश वाटर से वॉशिंग करते हैं एवरी टाइम।
कोच्चि जैसी जगह पे, इन सारी जगहों पर या फिर रेस्क्यू के लिए जिन इलाकों में जाते हैं, उसका तो सीधा मतलब है कि आप लोग पानी में ही फ्लाई कर रहे हैं सर।
मैम, जैसा कि आप जानते हैं कि कोच्चि में जो मानसून है वो 8 महीने तक लगभग रहता है, 8 महीने तक बारिश का ही रहता है, तो यहाँ पे हम बारिश में फ्लाइंग अवॉइड नहीं कर सकते।
ये जो पूरा एयरक्राफ्ट हम देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट खुला हुआ है, अंदर का हिस्सा हम देख सकते हैं, क्या ये नॉर्मल मेंटेनेंस का हिस्सा है?
ये नॉर्मल मेंटेनेंस का हिस्सा नहीं है। एक्चुअली हम लोग यहाँ पर जहाज़ को लाते हैं, जो इंस्पेक्शन हम फ्रंटलाइन यूनिट्स में नहीं कर पाते, जिसके लिए डाउन पीरियड, डाउन टाइम ज़्यादा होता है, उसके लिए जहाज़ को यहाँ पर लाया जाता है। जहाज़ को हम बारीकी से इंस्पेक्शन करते हैं और जिन कंपोनेंट्स को रिप्लेसमेंट की आवश्यकता होती है उनको रिप्लेस किया जाता है। जहाज़ में स्ट्रक्चरल रिपेयर किया जाता है, केबल ऑडिट किया जाता है, केबल रिप्लेसमेंट किया जाता है। ये सब कार्य हम OEM के सपोर्ट के बिना अपनी इन हाउस एक्सपर्टीज से कर रहे हैं, जो कि हमारा एक प्रयास है आत्मनिर्भर भारत की ओर।
नेवल एविएशन में जो टेक्निकल पार्ट है वो हम उसके रूट्स हैं, हम उसको सपोर्ट करते हैं और हम उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं।
indian navy में
बहुत पुराने एयरक्राफ्ट भी हैं और अभी के 4.5 जनरेशन वाले जहाज भी हैं। सो इस गैप को कवर करने के लिए हमारे टेक्निकल सेलर्स एंड ऑफिसर्स दोनों को तत्पर रहना पड़ता है।